हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी आशे करता हूँ आप सभी ठीक होंगे अच्छे होंगे मेरा नाम है सुदीर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 7 वर्ब्स एन एडवर्ब्स ठीके तो वर्ब क्या होते हैं ऐसे वर्ड जो डूइंग वर्ड्स होते हैं जिनसे किसी काम का पता चलता है उन्हें हम एडवर्ब कहते हैं ठीक है ना उसके बाद हैडवर्ब आते है से हिंदी में कहते वह दोड़ता है तो जल्दी समझ में आएगा आपको वह दोड़ता है तो यहाँ पर देखिए काम वाली कौन से चीज़ हो रही है दोड़ता है यह क्या हो जाए अपका वर्भ हो जाएगा लेकिन अगर मैं यही कहा कि वह वह बहुत तेज दोड़ता है वह तेज दोड़ता है ठीक है न चलिए वह तेज दोड़ता है या वह बहुत तेज दोड़ता है तो यहाँ पर एडवर्ब क्या होगा वह दोड़ता है लेकिन कैसे दोड़ता है तेज दोड़ता है तो यह आपका क्या हो जाएगा एडवर्ब समझ में जैसे मैंने कहा की वह साइकिल चलाता है ठीखिया लेकिन वह साइकिल बहुत-ध specialists करते मुझे लगता है क्या को समझ में जैसे मैंने लिखा ही जबर डिकिन अगर मैं और कि इस फास्ट राइन यह बहुत द़रता तो पाल स्वाइबर्ड चलिए अब यहां पर आते हैं कूशन पर ऐनिन पार्ट डैश पार्टिसीपेटिंग इन इसकारटिंग कॉस्ट पर यहां पर दो लोग है तो यहां पर आपकी यूज़ होगी वह भी आपकी है किसमें यूश होगी plural में, तो plural वर्ल क्सें कौन सिर्वhões है, आर है, ठीक है, तो यहां पर R यूश करेंगे, दीकिते पार्टिसी पेटिंग अई एइं लग है तो यहां पर आपके यह continuous का टेंस है continuous में आपके क्या आते हैं आ राता है ठीक है न हेल्पिंगो तो यहाँ पर लिखेंगे आर option number A चले आगे आते हैं second number पे you dash attend school tomorrow क्या तुम school कल attend करोगे ठीक है न you must यानि कि आपको must का मतलब होता है कि यह काम compulsory है आपको करना ही करना है तो आपको कल school attend करना ही है ठीक है चले थर्ड नमर पे आते हैं simran death recite the poem to the class यानि कि जो simran लड़की है वो poem सुनाएगी school में कब कल सुनाएगी तो जब future की बात होती है यानि कि कल सुनाएगी जब कल आएगा तब सुनाएगी तो यह future की बात हो रहे तो future की बात जब होती है तो यह future tense में आता है और यहाँ पे help यूँगा यूज होता है क्या आपका will ठीक है चले phone number पे आते हैं अगर वो डिसोबे करता है यानि कि अगर वो मेरे orders को नहीं मानता है तो उसे punish कर दिया जाएगा उसे मारा जाएगा तो यह बात आगे के लिए हो रहे है कि अगर वो मेरी permission नहीं माने आगे जब वो कभी नहीं माने गाएगा पीछे तो माने कर नहीं पीछे जो हो गया हो गया अब आगे अगर वो डिसोबे करता है बात नहीं मानता है तो उसको punishment मिलेगी तो यह भी future की बात हो रही है तो यहां पर future के लिए कौन सा यूज़ करते हैं दोस्तों यूज़ करते हैं ठीक है चले फाइफ नमर पर आते हैं यूह बीन गूड बॉइट टुड़े ठीक है तो देखें यहां पर जब बीन यूज़ होता है तो बीन के साथ हम दो words एड़ब यूज़ दो हेल्पिंग और यूज़ करते हैं है एज हैव और हैड ठीक है तो यहां प प्लैंक सब्सक्राइब करेक्ट फॉर्म में मेंनिंग्फुल सेंटेंस तो यहां पर एक्जांपल पहले यह समझ लेते हैं रानी डैश हर्ती त्वाइस डए यानि कि रानी जो है अपने तीट को दो बार ब्रेश करती है तो यहां पर क्या होगा ब्रेश वर्ड होगा ठीक यह आएगा आपका ब्रोक यानि की किसीने क्या किया तोड़ दिया फिर सेवें ःबर मृएफ डैश अफ कष्ट पॉर दविया क्या कर रही है इस्नाक बना रही है पार्ट के लिए हैं तो यहां पर लुख़्णगे गरिबभ की बना ही रहिए ठीक है ना कॉंटी ठीक है ना जैसे afternoon में क्या होता है दो पहर में वो अपना जो लंच है पुरानी बात हो रही है तो यहां पे जो आपका वर्ब आएगा वो पास्ट फॉर्म में आएगा तो जैसे eat का पास्ट फॉर्म क्या होता है eat88 तो यहां पर क्या आएगा option number D 8 ठीक है ना क्योंकि दो पाहर की बात हो रही है कि माली जी आज साम की बात है तो उन्हें ने बताए कि यहां पर पास्ट की बात हो गई तो पास्ट की बात के लिए हम क्या यूज करते हैं यूज करते हैं वर्ब की तो 8 यानि का option number D चले तो यहां पर हमने इसको कर लिया है नाइन नमर पर आते हैं आई डैस माइच्टेमली एक्सपैंसिव नेकलेस लाश्ट मंथ तो मेरा जो नेकलेस था वो मैने क्या क्या खो दिया तो यहां पर हम क्या यूज करेंगे लॉश्ट वर्ड ठीक है ना क्या यूज करेंगे लॉश्ट फिर आते हैं 10 पर 10 पर लिखेंगे सुमित dash hard and the dash best price तो जो सुमित है वो मेहनत कर रहा था कैसा work hard यानि पुरानी बात हो तो work hard and got first price और इसे क्या मिला first price मिला ठीक है चले आगे आते हैं question number 11 पर question number 11 हमारा क्या कर रहा है this is the teacher who also dash my father when he was young याने कि जब यह जो teacher है ये जब ये पापा यंग थे तो उनको भी पढ़ाते थे ठीक है तो यहां पे हम क्या भरेंगे taught गोशी प्ड़ई़ तो यहां पर सेकन्ट form यूज्छ рव तो यहां सेंट ऊज्ट हो का यहां उबरेंगे 8 यहां पर दिशन आप्शन तो फिर से ट्वैल नमबर हुद एन्वल फंक्शन एस्टरडे तो या एस्टरडे का मतलब यह होता है जो टाइम बीच चुका है पुरानी बात हो रही है तो यहां भी अटेंड का सेकंड फॉर्म क्या होता है अटेंडेंट अटेंडेंट तो आप्शन नमबर बीस में क्या हो है तो यहां पे होजाएगा option number d ठीक है चली 14 नमबर है आपके सामने सुमित is there in the park तो सुमित क्या है पार्क में और वो क्या कर रहा है मालब करी रहा है तो यहां पर आईंजी फॉर्म आएगा या निकि अभी करी रहा है ठीक है अगर देखे लिखा भी हुए तो यह आपका किसमें आएगा कॉंटीनिवर स्टेंस में आएगा और साथ ही साथ अगर वो काम उस टाइम तक हुई रहा है मलब एक्सरसाइज कर रहा है तो आइंजी के साथ आता है ठीक है चलिए अब फिप्टी नमर पर आते हैं वाई फादर डैसे हैबी बॉक्स यानि कि मेरे पापा जो खाया था चलिए अब आगे आते हैं सी नमबर पर सी नमबर हमारा क्या है दा मोश्टेबल एडवर्ब यहां पर भड़ना है हमें कि जैसे हैं या कहीं भी आपने हमेरे डॉक को देखा ठीक है तो यहां पर क्या यूज़ोगा एनिवेर अब यहां पर आते हैं 60 नमबर आव यहां पर यूज़ोगा जनरली जनरली उसे कहते हैं जिसे बार बार कोई चीज आम बात हो जाती है हो ना तो उसे जनरली कहते हैं वी हैब डैस टाइम टू रिलैक्स और इंज्वाए ठीक है ना तो यहां पर क्या लिखेंगे दोस्तों इनफ यानि कि हमारे पास परियाप् पर दोस्त नहीं है टाइम की और हम क्या करेंगे अराम से रिलैक्स करेंगे और इंज्वाए करेंगे ठीक है एक नमर कॉशन है वी वर डैस टायर्ड आफ्टर दा ट्रेकिंग तो हम जब ट्रेकिंग का मतलब क्या होता है जब हम माउंटेंस पर जाते हैं और वहां पर चलत लेकिन जब हम टू का यूज कर देते तो आप बहुत ज़्यादा ठक जाते हैं मौंटेंस पर चड़ने के बाद आप जहर सी बात है कि बहुत ज्यादा ठक जाएंगे नाइटीन नबर है मैं फादर डीड नियूस पेपर तो मैं मेरे पापा जो है नियूस पेपर पढ़ते चेले 21 नंबर पे आते हैं को मैसी सिस्टर ने कहीं चुपा दिया और तो इस पासर की बात हो रही है कि सी घर की बात हो रही है तो यहां प्लके 3D यह खींद श्रेख्स में है कि सिस्टर ने कहीं करो चुपा दिया है अ पास-पास की बाते तो नौवेर यूज करते हैं कि नौवेर कुड़ आई फाइंड रेकट ठीक है अब आते हैं 22 पे फूड इस डैस स्टेल का मतलब होता है बासी ठीक न तो यहां पर क्या यूज करेंगे तो यहां पर मियूज करेंगे रेयरली ठीक न यानि कि जो खाना है वो क्या है बासी है इसलिए इसे मत खाओ 23 नमबर है I went as a watched a movie ठीक है ना तो आप movie देखने के लिए कहा जाएंगे अगर आप उपर जा रहे हैं मतलब कमरे में जा रहे हैं सिंध्यों पे चड़के तो इसे हम लिखते हैं आप सिंध्य से नीचे आ रहे तो उसे कहते हैं downstairs तो यहाँ पे कहा जाएंगे आप आप सिंध्यों पे चड़के जाएंगे और क्या देखेंगे मूवी देखेंगे अब यहाँ पे है 24 नमबर आसिस और इस मदर विल बी लिविंग फॉर चंड़ीगर तो आसिस और उसकी मम्मी जो हैं वो विल बी यानि कि देखें विल बी यहाँ पे विल बी का मनलब क्या हो राव फ्यूचर की बात हो रही है ठीके ना तो एस्टाइडे मनलब होता है बीता हुआ कल अब तुमारो क्या होगा आने वाला कल यानि कि फ्यूचर की बात हो रही है उसमें आसिस और उसकी मम्मी कहा जाएंगी चंडीगर लीविंग फॉर चंडीगर ठीके ना तो यहाँ पर लिखेंगे यहाँ पर क्या होगा तुमारो क्यों तुमारो क्या मलब आने वाला कल अब यहाँ पर 25 पर आवर स्कूल में अग्जीन तब पॉब्लिश्ट तो हमार अगरे सब और पहचानने के लिए तो आप सिंपलकर से इससे बी पहचान सकते तो किसी वर्ट के लास्ट में लगा है तो वाट कैसा होगा आपका मैकसिम टाइंग क्या होता होता है तो इतनी सी अप्ढर ठीज्वार यहां अबाउट हिम ठीक है ना तो महीने और सप्ता वीट गए उसके जाते लेकिन उसके बारे में कोई नहीं है तो उसके क्या लिखेंगे हम पास्ट लिखेंगे ठीक है ना चले 27 नमबर पर आते हैं 27 मेंब में ब्रीफली यानि कि जब कोई मैंटर हो जाता है तो उसके बारे में जब हम ब्रीफली का मतलब होता है कि हम उसको अच्छे से ठीक है ना समझ रह difícil कर रहे हैं को आप Profly त जैसे आप को क्वेशन आता है explain रिफ लीडिट辉 तो ऐसे ही जब कोई matter हो जाता है, कोई बात होती है, तो उसे हम briefly क्या करते हैं, discuss करते हैं, तो यहाँ पर क्या लगेगा, briefly, the child answered the question, तो answer जो है, वो बच्चे ने किस तरीके से दिया, promptly का मतलब होता है, जब वो बच्चा ततपर होता है, यानि कि बताने के लिए उत्सुक होता है, उसके अंदर curiosity होती है, बताने के, तो उसके लिए हम क्या use करते हैं, promptly use करते हैं, ठीक है, चलिए, question number 29 पर आते है, question number 29 है, सतीस, walk dash on the footpath, तो दिखिए, यहाँ पर क्या है, हरीडली का मतलब क्या है, कि वो footpath बहुत तेजी से चलना है, जल्दी जल्दी चलना है, जो कि हम हमें नहीं करना चाहिए, हमें सडकों पे और footpath पे बहुत ही आराम से चलना चाहिए, ठीक है, क्योंकि accident के chances बहुत ज़्यादा रहते हैं, अब आते हैं, 30 नमबर पे, you dash do not understand my points, तो यहाँ पे क्या होगा, कि आप मेरी बात समझ नहीं पाए है, तो still का मतलब होता है, कि आव अब तक आप मेरी बात अच्छे समझ नहीं पाए है, ठीक है, मलब मेरा बोलना क्या हुआ, सब भकवास हो गया, चले होट सेक्षन पर आते हैं, अचीवर सेक्षन में two marks के question होते है, snake dash on the ground, तो देखे जो आपका snake होता है, यह walk नहीं करता, या चलता नहीं है, slide में नहीं कर आते हैं, reptile में आते हैं, reptile कैसे चलते हैं, rain के चलते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर slithers हो जाएगा, चले, अब आते हैं, आपके question number 32 पर, question number 32 हमारे सामने क्या है, our principal dash the flag 15 अगा, देखे तो यहाँ पर 15 के लिए, rose, hosted, lifted, तो यहाँ पर hosted का मतलब होता है, फैराया जाता है, तो जब फैराया जाएगा, तो फैराया के लिए, जो word use होता है, वो क्या होता है, hosted होता है, ठीक है, चले, 33 number question पर आते हैं, रोहन dash on time yesterday, ठीक है, तो yesterday का मलब पुरानी बात हो रही है, और जो रोहन है, वो अपने सही time पर नहीं आया था, तो past tense के लिए हम कहते हैं, did not arrive, ठीक है यहाँ पर do जो होता है, do का second form होता है, do, did, did, तो did के साथ हम verb, यहाँ पर जो verb है, वो क्या है, do था, तो do का second form did हो गया, और verb के साथ ही हम क्या लगाते हैं, not लगाते हैं, तो did not हो गया, और arrive on the time yesterday, तो इसका answer हो जाएगा 33 का option number a, चले, तो यहाँ पर हम आते हैं, अपने अगले question पर, question number 34, December is the month that we celebrate Christmas, ठीके न, तू, यहाँ पर क्या लगाएंगे, when, when का मरलब होता है, जब, जब December आता है, तो हम Christmas मनाते हैं, बस, यही हमें पढ़ना था है, यहाँ पर, चले, 35 number question, the teacher asks the tall student to stand behind, देखें, जो बड़े बच्चे होते हैं, आपकी जब assembly होती है, तो आप भी जानते हैं, कि जो बड़े बच्चे होते हैं, लंबे बच्चे होते हैं, उने कहाँ, खड़ा कर देखें, सब से पीछे, यानि कि behind, behind कमरलब होता है, पीछे, ठीके, तो दोस्ती हो गया, वीडियो, वीडियो और आपको अच्छा लगते हैं, तो वीडियो को प्ली वीडियो देखने, थैक्स वर वाचिं, सुधे टुटरियल्स